आज के Blouse Cutting Lecture में हम डीप नेक कटिंग के बारे में समझेंगे। ध्यान रखें, बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट ये दोनों का शोल्डर फॉलिंग अलग अलग होता है, इसलिए पहले हम डीप नेक बेक पार्ट के बारे में समझेंगे। सबसे पहले यहाँ पर हमने जो भी बैक पार्ट कटिंग किया था वही बैक पार्ट से हमें डीप नेक कन्वर्ट करना सीखना है। ज़्यादातर लोगों का सवाल था, आपने बेसिक बैक पार्ट कटिंग किया है, उसमें जो शोल्डर स्लोप दिया है तो डीप नेक के लिए भी यही मेथड का उपयोग करना है। तो मेरा जवाब है हाँ बिल्कुल। जैसे ये बैक पार्ट कटिंग हुआ है वो कॉलर नेक के लिए है, क्लोज नेक के लिए है, डीप नेक के लिए है, स्लीवलेस के लिए भी यही है। ऑफ शोल्डर बनाना है या किसी भी प्रकार का वेस्टर्न कट बनाना है, सभी में बेसिक फ्रंट पार्ट और बेसिक बैक पार्ट का ही कटिंग ज़रूरी रहता है। आपने ड्राफ्टिंग परचेस किया है, उसमें 28 टू 44 साइज है, उसमें सिर्फ बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट का ही कटिंग दिया हुआ है, तो सबसे इम्पोर्टेंट वही है। और साथ साथ में हमने जो समझाया है कि बेसिक स्लीव कटिंग, अगर वेस्टर्न कट बनाना है तो स्लीव कटिंग का कैप हाइट भी अलग तरीके से बनता है, वो भी हम आने वाले लेक्चर में समझेंगे। सबसे पहले आपको यही बैक पार्ट के अकॉर्डिंग सेम टू सेम अलग अलग कटिंग कर लेना है। जैसे यहाँ पर हमने अलग अलग स्तर में कटिंग किया है, ठीक वैसे ही आपको इसका कटिंग कर लेना है। और सभी में जैसे यहाँ पर बैक पार्ट का टक्स है वही बैक पार्ट का टक्स को ड्रॉ करना है और अपर चेस्ट की जो लाइन का मार्क है वही लाइन का मार्क यहाँ पर आपको ड्रॉ कर देना है। और यहाँ पर हमने जो आधा इंच एक्स्ट्रा कटिंग किया है वही यहाँ पर आपको कटिंग कर लेना है। और ये जो ओरिजिनल बैक पार्ट है इसको आपको हमेशा संभाल के रखना है और उसी का कॉपी पेस्ट बैक पार्ट आपको यहाँ पर लेना है। अब हमें डीप नेक के लिए जो ज़रूरी पॉइंट है वो समझना है। ज़्यादातर लोगों का यही क्वेश्चन होता है कि हम कॉलर नेक ब्लाउज बनाते हैं, क्लोज नेक बनाते हैं तो उसमें फिटिंग बहुत अच्छा आता है, लेकिन वही कस्टमर का जब डीप नेक ब्लाउज बनाने की कोशिश करते हैं तो किसी में फिटिंग अच्छा आता है, किसी में फिटिंग अच्छा नहीं आता है। और दूसरा सवाल ये भी होता है कि सात इंच का डीप नेक हो, आठ इंच का डीप नेक हो, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, वैसे अलग अलग डीप नेक हो तो शोल्डर कटिंग किस प्रकार से किया जाना चाहिए। आपका ये जो सवाल है वो हर एक सवाल का जवाब यहाँ पर आपको मिलेगा, लेकिन साथ साथ में आपको ये बात का भी ध्यान रखना होगा, सिर्फ और सिर्फ एक ही वीडियो के माध्यम से आप डीप नेक कटिंग को समझ नहीं पाएंगे। डीप नेक के लिए बहुत सारे पॉइंट होते हैं, वो हर एक पॉइंट एक ही वीडियो में नहीं आ पाएगा। उसके लिए हमें अलग अलग पार्ट बनाकर आपको समझाते रहना है और आपको भी हर एक पार्ट को ध्यान से समझना है। और जैसे हम प्रैक्टिस करेंगे सेम टू सेम आपको प्रैक्टिस करते रहना है। डीप नेक कटिंग सीखने के लिए आपको कम से कम 50 बार प्रैक्टिस करना ज़रूरी रहेगा। जितनी आप ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ही ज़्यादा आपका अनुभव बढ़ता रहेगा और आप डीप नेक को अच्छी तरह से समझ पाएंगे। हम यहाँ पर आपको एक हिंट पॉइंट समझाते हैं कि डीप नेक का फॉलिंग जो होता है उसके पीछे की वजह क्या होती है। तो ज़्यादातर हम जो बेसिक कटिंग करते हैं उसमें हम पहले से ही शोल्डर को माइनस कटिंग कर देते हैं, जैसे इस प्रकार से ये बेसिक कटिंग में होता है, पहले से ही शोल्डर माइनस किया हुआ रहता है, या फिर कुछ इस प्रकार से कुछ माइनस करते हैं, गले की तरफ से शोल्डर को माइनस करते हैं। लेकिन हकीकत में डीप नेक के लिए ये दोनों मेथड बेसिक ही है। आज हमें प्रोफेशनल मेथड समझना है। डीप नेक के लिए जो शोल्डर फॉलिंग होता है उसमें दो पार्ट का महत्व रहता है। पहला पार्ट होता है गले का शेप और दूसरा होता है बैक का टक्स। अब जैसे हमने बैक पार्ट की टक्स की दूरी रखा है तो यही सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है। जिस प्रकार से पहले से शोल्डर माइनस कटिंग करके हम डीप नेक बनाते हैं तो उसमें आपने देखा होगा कि अगर आपने राउंड नेक बनाया है, बहुत अच्छा फिटिंग आ गया है। अब वही कस्टमर का आप दूसरा ब्लाउज बना रहे हैं, उसमें same to same shoulder minus किया हुआ है, गले का ब्रॉडनेस भी उतना ही रखा हुआ है, गले का डीप नेक भी उतना ही रखा हुआ है, लेकिन गले का शेप आपने चेंजेस किया है। पहले राउंड नेक बनाया था, अब आप वी नेक बना रहे हैं और तीसरा ब्लाउज में डायमंड नेक बना रहे हैं, चौथा ब्लाउज में पान नेक बना रहे हैं, पांचवा ब्लाउज में कुछ और ही अलग प्रकार का शेप बना रहे हैं। तो पांचों पांच में अलग अलग शोल्डर फॉलिंग होता है, पांचों पांच ब्लाउज का अलग अलग फिटिंग आता है, क्योंकि सभी में गले का शेप अलग अलग है। ऐसा नहीं है कि यहाँ पर आपने एक बार ऐसे माइनस कर दिया, अब आप राउंड नेक बनाएंगे, वी नेक बनाएंगे, डायमंड नेक बनाएंगे, चाहे किसी भी प्रकार का शेप बनाएंगे तो सब में बहुत अच्छा फिटिंग आएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। गले का शेप के अकॉर्डिंग ही शोल्डर फॉलिंग होता है, यही हमें समझना है। हम सिर्फ राउंड नेक की बात करें तो राउंड नेक में हमने इतना गले का डिप लिया है। अब आप ये राउंड नेक बनाते हैं तो इसका शोल्डर फॉलिंग अलग बनता है। आपने थोड़ा सा भी इसको चौड़ाई बना दिया तो भी शोल्डर फॉलिंग अलग होता है। आपने और भी ज़्यादा ब्रॉडनेस बनाया तो भी इसका शोल्डर फॉलिंग अलग अलग बनता है। ऐसा नहीं होता है कि यहाँ पर आपने एक बार ये 11 इंच का मार्किंग कर दिया, अब आपके मन में जो भी प्रकार का शेप आया, आप यहाँ पे वी नेक बना रहे, चाहे डायमंड नेक बना रहे, चाहे पान नेक बना रहे, और आपको ऐसा लगता है कि हमने तो यहाँ पर ग्यारह इंच का गला बनाना है, अब हम किसी भी प्रकार का शेप ले सकते हैं, तो ध्यान रखें हर प्रकार का शेप के अकॉर्डिंग शोल्डर फॉलिंग अलग अलग बनता है। यहाँ पर डीप नेक के लिए हम जो भी शोल्डर फॉलिंग का ट्रिक बता रहे उसका 99% गारंटीड है। हम पिछले डेढ़ साल से इस ट्रिक को फॉलो करते हैं, हर किसी कस्टमर का डीप नेक बनाते हैं, बहुत अच्छा रिजल्ट आता है और वही रिजल्ट आपको भी मिलेगा। लेकिन एक बात ये भी ध्यान रखें कि सिर्फ कटिंग करने से अच्छा फिटिंग नहीं आता है। कटिंग करने के बाद उसको किस प्रकार से स्टिचिंग किया जाना चाहिए वो भी समझना बहुत ज़रूरी है। ब्लाउज में अच्छा फिटिंग के लिए चार स्टेप महत्वपूर्ण है। सबसे पहला है बॉडी मेजरमेंट, सेकंड है मार्किंग कटिंग, थर्ड है स्टिचिंग और फोर्थ है आयरनिंग और फिनिशिंग। और इसके बावजूद भी अच्छा फिटिंग नहीं आया है, कहीं ना कहीं कुछ प्रॉब्लम हुआ है, तो उसको कैसे सॉल्यूशन किया जाना चाहिए वो भी आपको सीखना ज़रूरी रहता है। या ठीक करने के बाद नेक्स्ट टाइम उसको कैसे कटिंग किया जाना चाहिए वो आपको समझना बहुत ज़रूरी होता है। यहाँ पर हम जो भी डीप नेक समझाएंगे वो हर एक डीप नेक के लिए अलग अलग पार्ट बनेंगे, यानी एक ही वीडियो में सारे के सारे डीप नेक नॉलेज नहीं मिलेगा। आपको हर एक वीडियो को फॉलो करना होगा, तभी आप डीप नेक को अच्छी तरह से समझ पाएंगे। यहाँ पर हम एक दूसरा पार्ट ले लेते हैं। ये सबसे पहले मेन पार्ट है। अब यहाँ पर हमें डिसाइड करना है कि हमें किस प्रकार का शेप चाहिए और यहाँ पर हमें शोल्डर पट्टी कितना रेडी चाहिए, जैसे कि दो इंच, ढाई इंच, पौने तीन, तीन इंच, वो पहले डिसाइड करना ज़रूरी रहता है, क्योंकि हर एक गले का ब्रॉडनेस के अकॉर्डिंग शोल्डर फॉलिंग अलग अलग होता है। ये यहाँ पर पूरा पार्ट है। जब भी डीप नेक कन्वर्ट करना है तब यहाँ का जो आधा इंच है उसको पहले आपको प्रेस कर देना है। अब हमें डीप नेक कन्वर्ट करना है तो आपको सबसे पहले ओरिजिनल बैक पार्ट का जो कटिंग है उसके अकॉर्डिंग एक और सिंगल पार्ट कटिंग करना है। ध्यान रहे, सिर्फ और सिर्फ सिंगल पार्ट ही कटिंग करना है। और यहाँ पर जो भी मार्किंग है, टक्स का मार्किंग और अपर चेस्ट लाइन का मार्किंग, वो भी यहाँ पर आपको कंपलसरी मार्किंग करना ज़रूरी है। जैसे ये कपड़ा नीचे है तो इसी के अकॉर्डिंग आपको हर जगह से फिक्स कटिंग कर लेना है। सिर्फ ये जो पार्ट है इसमें आधा इंच एक्स्ट्रा कटिंग नहीं करना है। ये ओरिजिनल बैक पार्ट हमारे पास है। अब डीप नेक कितने इंच का गले से शुरू होता है वैसे समझे तो यहाँ पर शोल्डर सिलाई की लाइन से आर्म टू आर्म का लेंथ है जो साढ़े चार इंच है या पाँच इंच आपने जो भी लिया हो।
इस लाइन से नीचे जो भी हम गला बनाएंगे वहीं से डीप नेक की शुरुआत होती है। और वैसे भी आपको पाँच इंच गला बनाना है, छः इंच का बनाना है, सात इंच का, आठ इंच का, नौ इंच का, जो भी गला बनाना है वो सभी गले के अकॉर्डिंग किस प्रकार से शोल्डर माइनस होता है वो यहाँ पर आप ये मेथड के माध्यम से आसानी से समझ पाएंगे। सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे ग्यारह इंच का गले में। अब डीप नेक के लिए क्या-क्या पॉइंट महत्वपूर्ण है वो आपको समझना है। जितना गले का डीप चाहिए वहाँ पर आपको एक सीधा मार्क कर देना है। हर एक डीप नेक के लिए आपको ये पॉइंट समझना बहुत ज़रूरी है। बैक पार्ट का टक्स पॉइंट से अंदर की तरफ एक इंच पर आपको एक मार्क कर देना है। डीप नेक में अच्छा फिटिंग चाहिए तो बैक पार्ट का टक्स पॉइंट की जो दूरी है उससे ज़्यादा तो नहीं होना चाहिए। उससे एक इंच अंदर की तरफ आप गले की चौड़ाई बनाते हैं तो उसमें फिटिंग हमेशा अच्छा ही आएगा। और इस प्रकार से जो भी ब्रॉडनेस भी बनता है वो पहनने के बाद भी ज़्यादा ही दिखता है। जैसे ये राउंड नेक बनाया तो ऐसा सोचते हैं कि अरे ये तो बहुत कम है, चलो थोड़ा और चौड़ाई बनाते हैं, तो हम इसको यहाँ से और चौड़ाई बनाने की कोशिश करते हैं, लेकिन हकीकत में इससे ज़्यादा चौड़ाई बनाते हैं तो पहनने के बाद वो ज़्यादा ही चौड़ाई होता है। जितना आप चौड़ाई बनाओगे बॉडी में से वो कपड़ा सपोर्ट छोड़ना शुरू कर देता है। अब डीप नेक के लिए सबसे पहला पॉइंट यहाँ पर हमने जो समझाया, बैक पार्ट का टक्स का गैप उससे अंदर की तरफ एक इंच, इससे ज़्यादा चौड़ाई नहीं बनाना चाहिए। अगर आप इससे ज़्यादा चौड़ाई बनाते हैं तो यहाँ पर बॉडी पे वो सपोर्ट करना कम हो जाता है। जो भी चौड़ाई हो वो ऊपर की तरफ होती है, नीचे की तरफ नहीं होती है। अगर आप नीचे की तरफ ब्रॉड बनाना भी चाहते हैं तो उसके लिए भी क्या-क्या पॉइंट को फॉलो करना होता है वो हम बाद में समझेंगे। अब सेकंड पॉइंट आपको यहाँ पर समझना है। यहाँ पर बैक पार्ट के अकॉर्डिंग हमने शोल्डर का नाप रखा हुआ है। अब यहाँ पर आपको कम से कम zero point two five inch minus कर देना है। अब ये 0.25 हम माइनस करेंगे, उसको ये आर्म टू आर्म का जो मेजरमेंट है वहाँ तक आपको मिला देना है। अब पहले हमें ये 0.25 यहाँ पर कटिंग कर देना है। ये यहाँ पर हमने माइनस इसलिए किया है कि अगर आप जो भी डीप नेक बनाते हैं तो डीप नेक का जो शोल्डर है वो यहाँ ऊपर की तरफ आना चाहिए। अगर आप यहाँ पर ज़्यादा डीप बना रहे और यहाँ पर आपको डेढ़ इंच या एक इंच या आधा इंच पौना इंच की पट्टी रेडी चाहिए तो हमें ये जो शोल्डर है वो और भी ऊपर की तरफ रखना पड़ता है।
ओरिजिनल शोल्डर यहाँ पर आता है तो हमें डीप नेक के लिए और ऊपर की तरफ वो शोल्डर को रखना पड़ता है, यानी वो यहीं पर फोल्डिंग होकर बैठ जाए, उसी के अकॉर्डिंग हमें यहाँ पर पहले से ही इसको माइनस कर देना पड़ता है और बाद में डीप नेक कन्वर्ट करना होता है। अब ये हमारा डीप नेक है। अब हमें यहाँ पर कितना शोल्डर रेडी रखना है वो समझना है। ज़्यादातर हम यहाँ पर ढाई इंच या पौने तीन इंच या तीन इंच उतना ही शोल्डर रेडी रखते हैं। तो उतना शोल्डर रेडी क्यों रखते हैं वो आप समझे। अब यहाँ पर आप अपना हाथ रखें तो देखें यहाँ पर हमारा जो बॉडी पार्ट है वो यहाँ पर उपसा हुआ होता है और उसके बाद यहाँ पर एक खड्डा होता है। तो ढाई इंच या तीन इंच का जो शोल्डर है वो यहाँ पर खड्डे में बैठता है। इसलिए यहाँ पर आपने देखा होगा कि इस तरह से गोलाई से हम कटिंग करते हैं तो वो जो गोलाई है वो यहाँ पर बैठ जाता है। इसके कारण शोल्डर यहाँ से गिरना बंद होता है। अगर आपको एक इंच या डेढ़ इंच उतना शोल्डर रेडी रखना है तो देखिए तो वो यहाँ पर हमारा जो उपसा हुआ पार्ट है वहीं पर आता है, तो वो भी कैसे बैठेगा वो यहाँ पर हम जैसे प्रैक्टिकल समझाएंगे वैसे ही आपको समझते रहना है। अब हम यहाँ पर ढाई इंच का शोल्डर रेडी रखेंगे। इधर की तरफ आपको zero point two five one point margin का मार्क करना है और वहाँ से जितना आपको शोल्डर रेडी चाहिए वही मार्क करना है। कटिंग के लिए अलग मार्क नहीं करना है। ये जो मार्क हुआ है सिलाई होने के बाद ये रेडी बनेगा। अब आपको इस प्रकार से शेप से आपको मिला देना है। अब यहाँ पर हम राउंड शेप देंगे और इसको कटिंग करेंगे तो क्या ये फिटिंग आएगा? बिल्कुल भी नहीं आएगा, क्योंकि शोल्डर फोल्डिंग हो जाएगा। शोल्डर फोल्डिंग क्यों होता है, उसके पीछे की वजह क्या है, वो आपको समझना है। उसके पीछे की वजह है टक्स। जैसे यहाँ पर पूरा पार्ट है और यहाँ पर हम डार्ट को स्टिच करते हैं तो ये पार्ट फोल्डिंग नहीं होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ये पूरा जॉइंट है, यहाँ पर कहीं भी गला कटिंग हुआ नहीं है। जैसे जैसे आप यहाँ पर गला कटिंग करते जाएंगे और डीप कटिंग करते जाएंगे उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर शोल्डर फोल्डिंग अलग अलग तरीके से बनना शुरू हो जाएगा। ये पॉइंट अगर आपने समझ लिया फिर आपको लाइफ टाइम के लिए डीप नेक में कभी भी प्रॉब्लम नहीं होगा। डीप नेक के लिए जितने भी पार्ट बनेंगे हर एक पॉइंट को समझना होगा, तब जाके आप डीप नेक में मास्टर बनेंगे। हम पिछले डेढ़ साल से इस ट्रिक को फॉलो कर रहे हैं और हमने ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर के ऊपर इस मेथड से बनाया हुआ है, सब में अच्छा रिजल्ट आया है, हर एक पॉइंट को हमने समझा है, इसलिए कॉन्फिडेंस के साथ हम आपको समझा रहे हैं। इसके लिए हमने जो सिंगल पार्ट कटिंग किया है उसी में समझेंगे। अब यहाँ पर हम मार्क कर देते हैं।
अब हम यहाँ पर एक सीधा मार्क कर देते हैं और एक मार्क और अंदर की तरफ कर देते हैं। अब हम सबसे पहले जो अंदर वाली लाइन है उसी के अकॉर्डिंग गला बनाते हैं, फिर हम समझते हैं। अब यहाँ पर हम पहले वी नेक बनाते हैं। अब इसको कटिंग कर लेते हैं। ध्यान रखें ये प्रैक्टिस फोल्डिंग को समझने के लिए है, इसलिए ध्यान से समझे। तो जैसे हमने समझाया था कि ये पूरा पैक पार्ट है, अगर इसमें टक्स लगाते हैं तो यहाँ पर कुछ भी फोल्डिंग नहीं होगा। जैसे आप कॉलर नेक ब्लाउज बनाते हैं तो बहुत अच्छा फिटिंग आता है, उसके पीछे की वजह यही हुआ क्योंकि यहाँ पर पैक है। अब यहाँ पर ये पार्ट कटिंग हो गया है। अब आप यहाँ पर टक्स लगाते हैं तो देखिए ये पार्ट बाहर की तरफ चला गया। अब ये पता कैसे चलेगा कि ये शोल्डर फोल्डिंग हुआ है? ये पता चलेगा हमें बेसिक बेक पार्ट के आधार पर। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको ये टक्स सिलाई कर देना है। जैसे हम यहाँ पर स्टीम प्रेस से इसको प्रेस कर रहे हैं ताकि ये स्टिच करने की आवश्यकता ना रहे। अब देखें अपर चेस्ट की जो लाइन है वही लाइन को हमें मिलाना है और यहाँ पर ये पूरा का पूरा सीधा पार्ट मिलाना है। अब देखिए अगर हम यहाँ पर नीचे की तरफ इसको सीधा रखेंगे तो ये पार्ट नीचे आ रहा है, इसलिए यहाँ पर ये पार्ट को हमें ऊपर की तरफ ले जाना है और यहाँ अपर चेस्ट की लाइन पे मिलाना है। इसका मतलब ये होता है कि टक्स लगने के बाद हमारे बॉडी में ये पार्ट ऊपर की तरफ उठता है। यहाँ पर देखें ये शोल्डर फॉलिंग हुआ, जैसे शोल्डर बाहर की तरफ निकला है ठीक वैसे ये ऊपर की तरफ भी निकलता है। ऐसा नहीं है कि यहाँ से हमने ऊपर लिया, हमने इस पॉइंट को फॉलो किया। हमें दो पॉइंट को फॉलो करना होता है, एक यहाँ पर मिला देना है और एक यहाँ पर मिलाना है। अब जैसे यहाँ पर मिलाते हैं तो आप यहाँ पर ध्यान से समझे, यहाँ पर एक पॉइंट और भी बाहर निकल रहा है, यानी गला कटिंग हुआ तो अपर चेस्ट की लाइन का जो पार्ट है उसने सपोर्ट छोड़ दिया। वो सपोर्ट छोड़ता है तो वो कहाँ जाएगा, वो बाहर की तरफ फैल जाएगा। यानी यहाँ पर हमें अपर चेस्ट की लाइन पर एक पॉइंट अंदर की तरफ सिलाई करना होगा और यहाँ से हमें एक पॉइंट को इस तरह से मिलाते हुए ये कटिंग कर देना होता है। यहाँ से लेकर कमर का शेप है वहाँ तक पूरा का पूरा सीधा आपको मिलाना होता है। अब यहाँ पर हमें यह ध्यान रखना है कि जैसे हमने बोला कि अलग-अलग शेप के अकॉर्डिंग फोल्डिंग होता है, तो अभी तो हमने बहुत कम चौड़ाई में इसको कटिंग किया है, तब जाके ये इतना बाहर की तरफ फैला है। तो यहाँ पर हम एक मार्क कर देते हैं।
अब हम ये सेकंड वाली लाइन है उसी के अकॉर्डिंग वी नेक कटिंग करेंगे। अब शोल्डर फोल्डिंग में क्या असर होता है वो आपको समझना है। अब यहाँ पर समझे तो पहले एक पॉइंट ही बाहर निकला था, अब एक और पॉइंट बाहर निकल रहा है। तो अब यहाँ से कटिंग होना मांगेगा और यहाँ पर सिलाई होना ये मांग रहा है। इसका जो सिलाई है वो हमें अंदर की तरफ करना पड़ेगा और यहाँ से हमें इसको कटिंग करना पड़ेगा। अब इसका फोल्डिंग कितना हुआ है वो समझे। तो देखिए पहले का हमारा जो मार्क था उससे और भी बाहर की तरफ ये फोल्डिंग हुआ और यहाँ ऊपर की तरफ भी गला बाहर की तरफ निकल रहा है। ये पॉइंट ही आपको समझना है। अब हम यहाँ पर राउंड नेक कटिंग करते हैं। तो राउंड नेक कटिंग करने से कैसा फोल्डिंग होता है वो समझे। हमने सिर्फ इतना ही पार्ट निकाला है। अब देखें यहाँ पर ज़्यादा बाहर नहीं निकला है, वहीं का वही रहा है। अब इधर की तरफ देखें तो पहले से भी ज़्यादा फोल्डिंग निकला है। सिर्फ शोल्डर नहीं, यहाँ पर देखें तो आर्म टू आर्म का जो मेजरमेंट होता है वो भी बाहर की तरफ फैलता है। अभी तक आपने सिर्फ यही जाना होगा कि शोल्डर माइनस करने से अच्छा फिटिंग आता है, बॉडी पे टिका रहता है। हकीकत में शोल्डर माइनस के साथ साथ में ऊपर की तरफ से भी कटिंग किया जाना चाहिए होता है, तब जाके वो बॉडी पे अच्छी तरह से बैठता है। जैसे जैसे ब्रॉडनेस कटिंग होता जाता है वैसे जो गला है वो ऊपर की तरफ भी फैलता है और बाहर की तरफ भी फैलता है। अब इसी के अकॉर्डिंग पहले हम यहाँ पर मार्किंग कर देते हैं ताकि आपको और भी समझ में आए। अब हमने यहाँ पर वाइट कलर का चौक से मार्किंग किया है, उसको ध्यान से समझे। अब हम ये लाइन के अकॉर्डिंग गोल गला कटिंग करते हैं। अब इसका फोल्डिंग कैसा आया वो समझे। पहला पॉइंट आपको यहाँ पर मिलाना है और मोस्ट इम्पोर्टेंट ये अपर चेस्ट वाली लाइन है वो ये लाइन को मिलाना होता है और उसी के अकॉर्डिंग आपको पता चलेगा कि शोल्डर फोल्डिंग किस प्रकार से हुआ है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक आधा पॉइंट बाहर निकला है और जो स्टिच लाइन है वो भी यहाँ पर आधा पॉइंट अंदर की तरफ हुआ है।
अब इसका फोल्डिंग समझे तो देखें, अभी हमने और भी चौड़ा कटिंग किया तो यहाँ पर ऊपर की तरफ भी ये शोल्डर का पार्ट निकल रहा है और यहाँ पर और भी ये पार्ट कटिंग होना मांग रहा है। इस तरह से समझाने की वजह यही थी कि हमें लगता है कि हमने सिर्फ एक बार हमें जितना डीप नेक चाहिए तो उसी के अकॉर्डिंग हम यहाँ पर शोल्डर माइनस कटिंग कर देते हैं, या फिर अंदर की तरफ से ये कुछ जो नया मेथड निकला है उसी के अकॉर्डिंग कटिंग कर देते हैं। तो अभी आपको समझ में आ जाना चाहिए कि गले का जो डीप था वो वहीं का वहीं है, लेकिन हमने जिस प्रकार से गले का शेप बनाया, गले को और ब्रॉड कटिंग किया, उसी के अकॉर्डिंग ये शोल्डर फोल्डिंग होता है। सिर्फ शोल्डर बाहर की तरफ नहीं निकलता है, शोल्डर ऊपर की तरफ भी निकलता है। ये सबको फाइनल कटिंग कैसे करना है वो हम नेक्स्ट पार्ट में समझेंगे। अभी ये पार्ट में हमने जितना प्रैक्टिस समझाया है सिर्फ उतना ही प्रैक्टिस आपको समझना है। उसमें जो जो पॉइंट समझाया है वो पॉइंट को आपको लिख लेना है और उसको समझते रहना है, क्योंकि वही पॉइंट आगे जाकर हमें काम आएगा। अब यहाँ पर हम स्क्वायर बनाते हैं तो क्या फोल्डिंग होता है वो भी साथ साथ में समझ लेते हैं। जैसे हमने स्क्वायर कटिंग किया तो यहाँ पर देखें तो और भी ये बाहर की तरफ निकल रहा है और इसका जो स्टिचिंग है वो भी यहाँ पर आ रहा है। इसी डीप नेक में गले का शेप अलग हो चुका है तो ये कपड़ा भी अपर चेस्ट के लाइन से उतना ही बाहर निकलते रहता है और बाहर की तरफ से भी इतना पार्ट को हमें कटिंग कर देना होता है, यानी इसका जो फिटिंग है वो सेम टू सेम रहेगा। ये स्क्वायर नेक बनाया तो ये और भी बाहर की तरफ निकला है और जितना बाहर निकलता है वैसे ये ऊपर की तरफ से भी निकलता है। यहाँ पर तो हमें सिर्फ ढाई इंच पार्ट को रेडी रखना था, लेकिन इसको कटिंग कर लिया तब तो ये पार्ट ढाई इंच से कम हो जाएगा। ये सबको कैसे मैनेज करना है वो हम नेक्स्ट पार्ट से समझना शुरू करेंगे। यहाँ पर अपर चेस्ट की लाइन को अपर चेस्ट की लाइन से मिलाना है, ये पहला पॉइंट आपको ध्यान रखना है। और दूसरा पॉइंट यहाँ पर सीधा का सीधा पार्ट आपको मिलाना है। ये दो पॉइंट आप समझ ले तब आप किसी भी प्रकार का डीप नेक ब्लाउज को आसानी से कटिंग कर पाएंगे और अच्छे से अच्छा फिटिंग दे पाएंगे। अब यहाँ पर आपको इस प्रकार से आयरन करना है। ध्यान रखना है जब भी आयरन करे तब यहाँ पर जो टक्स है उसी के ऊपर आपको आयरन नहीं करना है। अगर इस प्रकार से आपने आयरन कर दिया तो ये पूरा फेल हो जाएगा। अब टक्स लगने के बाद हमारा जो शोल्डर फोल्डिंग होता है वो इसी के अकॉर्डिंग बैठना ज़रूरी रहता है। अगर इसी के अकॉर्डिंग वो नहीं बैठ रहा है, बाहर निकल रहा है, तो समझ लेना है कि वो फिटिंग नहीं आ पाएगा। ज़्यादातर आपने देखा होगा डीप नेक में यहाँ पर क्रीज आती है, तो ये जो क्रीज है वही पार्ट यहाँ पहले से निकल जाता है। और आपने देखा होगा कि आपने शोल्डर तो बहुत ज़्यादा माइनस किया है, फिर भी गला ढीला बन रहा है। ये ऊपर वाला जो पार्ट निकला है, वो जो गले का जो ढीला पार्ट बना था वो यहाँ पर निकल जाता है। अब यहाँ से ये पूरा पार्ट कटिंग हो जाता है। अब आप इसमें देखें कि कितना शोल्डर माइनस हुआ, उसके लिए आपको टक्स को ओपन कर देना है। अब ये पूरा पार्ट को यहाँ नीचे से मिला देना है, एक सीधा और नीचे की तरफ, ये दोनों तरफ मिलाना है। इस प्रकार से जो चौरस गला बना तो उसमें कितना शोल्डर माइनस हुआ और यहाँ से कितना पार्ट बाहर की तरफ निकल गया और ऊपर की तरफ भी कितना माइनस हो गया। जैसे इसमें टक्स लगेगा तो ये बॉडी पर इस प्रकार से बैठ जाता है, जैसे शोल्डर की तरफ, ऊपर की तरफ और यहाँ बाहर की तरफ और यहाँ पर अपर चेस्ट की लाइन पर भी ये परफेक्ट तरीके से बैठ जाता है। ये सबको डिटेल में समझने के लिए हम आगे के पार्ट में समझेंगे। तब तक के लिए यहाँ पर जितना पॉइंट समझाया है उसका ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें। धन्यवाद।